जहीं दोस्तों वेलकम बैक और एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ मैं हूँ डॉक्र देवू और मैं हूँ राजेश फ्रेंट्स आज की वीडियो का टाइडल है अब जो पौर की वह पागल हो सुके वह तो भी आम वैसे भी जानते थे और जो गते हैं वह और पागल हो सुनते लेकिन अब जो वीडियो अम लेके आया आपके समख्ष वह फनी का मतलब जो आम आदमी यह जो जिसके पाइस टेलेंट है उस टेलेंट पे कुछ फन दिखा रह और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक है जरु से किज़ें तबाह करने की फिराक में है तो कहीं कोई खटारा गाड़ी चला कर वर्ल्ड रिकार्ड बनाते हुए तो चलिए आज की से एपिसोड में हम आपको पाकस्तानियों की कुछ ऐसे ही फ़नी वीडियो दिखाएंगे जिनने देकर आपको मज़ा आएगा और बहुत मज़ा आएगा ये वीडियो काफ़ी इंटरस्टिंग होने वाली है इसलिए इस वीडियो को एंट तक जरूर देखिएगा अगर आप हमारे इस चैनल पर ने हैं तो चैनल को सबस्क्राइब करने के साथ-साथ बले कि इनको प्रेस करना ना भूले ताक याने वाली तमाम वीडियो उसके नोटिफिकेशन आपको मिल सकें दोस्तो जुगाडू में पाकस्तानियों का कोई मुकाबला नहीं ऐसे ऐसे जुगाड लगाते हैं कि अकल धंग रह जाती है सबसे पहले पाकस्तानी भायों का ये जुगाड देखें जो यकीन आपको बहुत पसंद आएगा अब यहां पर इन बेचारू की पांच-छे महिने की मेहनत पुलीस वाले अपने साथ ले जाते हैं ये कच्ची शराब इनके काम तो नहीं आई लेकिन पुलीस वाले इसे ले जाकर खूब इन्जॉए करेंगे दोस्तो आजकल हमारे कालेज युनिवस्टियों में पढ़ाई काम और नाच गाना ज्यादा हो रहा है बच्चे एमबिया की डिगरी करने जाते हैं वापसी पर ठुमकू की डिगरी ले आते हैं लगता है इस लड़के को पठानू की लट लग चुकी है अब ये है सपना का आशिक जो सपना के साथ गाना गाना चाहता था लेकिन सपना ने किसी और के साथ शादी कर ली सपना की गाड़ी को दे कर इसका रियक्शन देखें अब इस बहुत बड़े खंबे को ले जाते हुए इस पाकिस्तानी को देखें अगर यही खंबा किसी और मुल्क में होता तो इसके लिए बहुत बड़ी गाड़ी मंगवाई जाती दोस्तो पेपसी एक ब्रेंड है जिसे पूरी दुनिया में पसंद किया जाता है कमपनिया इसे बड़ी सेफटी के साथ बनाती है लेकिन पाकिस्तानी को तो जुगाड़ पसंद है इस पाकिस्तानी भाई को देखे जो हैंड मेड पेपसी बना रहे हैं और वो भी सफाई सुत्राई का पूरा ख्याल रखते हुए अब ज़रा इस भाई को देखें जो अपना टाइम जया नहीं करना चाहता ये अपने टाइम को किस तरह सी यूटिलाइज कर रहा है स्क्रीन पर आप देखी सकते हैं दिमाग हो तो ऐसा वरना ना हो पाकसान में जैसे ही लड़कों की दुम्बी में दाना पड़ता है तो उने बैरूने मुल्क जाने का शोक चड़ जाता है और ये शोक इने क्यूं होता है इस वीडियो को देखर आपको अंदासा हो जाएगा दोस्तो इनसान या तो आदा मिंटल होता है या फिर पूरे का पूरा लगता है इन बैसाब की तारे शाट हो चुकी है कवाली सुनते ही इन पर वजद तारी हो जाता है और वजद भी ऐसा जो इससे पहले किसी पर तारी नहुआ हो जनाब पाकिस्तान में 97 परसन लोग मुस्लमान है और हर किसी का दवा है कि वो आशके रुसूल है लेकिन समझ नहीं आती कि पाकिस्तान में आखर खालिस दूद क्यों नहीं मिलता और वो कौन गुस्ताग हैं जो दूद में पानी मिलाते हैं दोस्तों पाकिस्तान की टोटल अबादी का 37 परसन लोग नशे में अपना टाइम जाया करते हैं यनि 6.7 मिलियन लोग और इनका 15 परसन्ट ऐसे लोगों पर मुश्तमिल है जो नशे में फुल टून रहते हैं जिन में से कुछ F-16 है और कुछ JF-17 थंडर जरा इन नशेयों की भी बाते सुनने कि ये कितने खतरनाक हैं और क्या क्या कर सकते हैं अप लोगों का जो ग्रूप है वो क्या करेगा हमारे ग्रूप ये करेगा कि हम फोच को बोलें कि आप पीचे हो जाओ और इन्डिया के लिए हमारी फोच ही काफ़ी है 200 पाक्सान में लोगों को उंगली करने का बड़ा शोक है खाम खाम यही बने बनाए काम को बिकाड देते हैं जैसे कि ये खान भाई दूसरे की चलवार उतारते उतारते मिस्तरी मजदूर दोनों को नीचे ले आते है 200 पाक्सानियों में सब कुछ है बस सबर रही जिसे भी देखो जल्दी में नज़र आता है जैसे कि ये बाई सब पेट्रोल डलवाने के बाद इतनी जल्दी में थे कि पेट्रोल पमका पाई भी उखाड कर ले गे दोस्तों दूनिया बर में गाड़ी की एस्टिमेटेड लाइफ होती है जिसके बाद गाड़ी को या तो बेज दिया जाता है या फिर उसे डिस्पोज आफ कर दिया जाता है लेकिन पाकस्तान में गाड़ी की जान कभी नहीं छूटती जब तक के गाड़ी की आंते ना निकाल ली जाए जरा इस लाश को देखे जो कैसे सड़क पर ठुमक ठुमक कर चल रही है दोस्तो पूरी दुनिया में जहां भी चले जाए बोरे हुई या काले पाकस्तानियों से बहुत तंग है यहां से पाकस्तानी बैरूने मुल्क में कांट करने के लिए जाते हैं लेकिन वहां पर जाकर उन्हें उल्टी सीधी हरकतें सिखा कर वापिस आ जाते हैं जैसे कि यह सराइकी बाई इस काले को सराइकी सिखा रहे हैं अब जरा इस जुगार को देखें जिसमें इन पाकस्तानी भाईयों ने कमाल कर दिया अब किसी पाकस्तानी मिस्त्री का ये शाहकार देखें जिसने जगा की किल्लत की वज़ा से सिर्फ एक दिवार पर ही घर बना लिया वैल तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो आई होप आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो मिलते हैं से नेक्स वीडियो में गुटपा है रहे पूरे वर्ट में तो पता है बड़ पाकिस्तान हमसे भी आ गए लागान के नुक्षान नहीं हो रहा है और पैसों की बसट रही है तो चलो भाई वो भी एक हिशाब से वह बढ़ी आई है और जोगार से ही मलब इतने बड़े अविश्कार जो अब है अब तक हमारे पास जो भी आविशकार होते है वो जुगार से ही होते और जुगार से ही मतलव बोलते नश्य हिक बुस्कत भी होती है दिमाग का जदैजने करना पड़ wanna काम है उस विस अ हो जा रहा रहा है तो मेरे शाव से जुगार सही है पैसा कोई को Charles होती है जो तो हमें एक ही बार 활 Ghost- riuse करनी होती है और उसके लिए इतने तरा पेशा बिगाड़Key उसके ल은ब जूगाड़ हो जाए तो सब लोग यही पहले सोचते हैं आध पहले हैं तो पहले यही पहला आता क्विल there a nurse यह सबसे अची बात कि उससे पैशो की बसंद बहुत ही अच्छी मेट यह तो हमने भी देखा है हम भी कर्में कही पार जुगार करते हैं जो कर्में होता हैं वो हो जाते हैं तो उसको पेश्टव को निकालने के लिए उसमें जूगार करने में ज़्यान रखना ज़रूरी है करके जो विखल में जुगार लगाते हैं तो उसमें नगाए यह मेरे दार्य बाकी को में नहीं पता जो लिए कि वाइक करते हैं करते हैं अमल लागए याज़ सकता है संक्षों whilst news sudah न ह thee श्य één में और यूंद कर फूरे में जुग chemistry होते हैं टो वैसे ना करे तो ही अच्छा और स्काशथ पप्लिक प्लेश पर रोड पे एशेज ओगार ना करे ठीक है तो डूस्त विडियो नहीं है , जैंने जेवारत